हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें S TV Haryana news.
नमस्कार, Haryana News के खास कार्यक्रम किस्मत कनेक्शन में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ सोनिया सत्यानीता। तो किस्मत कनेक्शन हमारा वो खास कार्यक्रम जिसमें हम आपको बताते हैं कि आज का दिन आपके लिए कैसे रहने वाला है और आपके सितारे क्या कुछ कह रहे हैं। और ये तमाम जो बातें हैं हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मशहूर tarot card tarot reader ma'am Ranjana Rana ji. Ma'am बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
जी, तो मैम बताइए कि आज का दिन मूलांक एक के हिसाब एक मूलांक एक के लोगों के लिए कैसा रहने वाला है, लेकिन हम शुरुआत करेंगे आज के सुविचार के साथ।
आज का सुविचार है कि हंसता हुआ चेहरा आपकी शान बढ़ाता है और हंस के किया हुआ काम आपकी पहचान बढ़ाता है। कौन कहता है कि हम खाली हाथ आते हैं और खाली हाथ जाते हैं? हम अपने साथ अपना भाग्य लाते हैं और अपने साथ अपने कर्म ले जाते हैं। इससे हमेशा इस बात को याद रखिए ताकि आप हमेशा सत्य की राह पर चलते रहें।
जी बिल्कुल, गीता की तरह ही मैम ने आज का सुविचार बताया है कि हमेशा अच्छे कर्म कीजिएगा, जितने अच्छे हमारे कर्म होंगे उतना ही अच्छा हमारा भविष्य होगा, उतना ही अच्छा हमारा वर्तमान होगा और आने वाला जीवन भी हमारा सुखमय होगा। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं मूलांक के हिसाब से। नंबर एक वालों के लिए आज का दिन कैसे रहने वाला है मैम?
नंबर एक वालों के लिए हम देखते हैं कि आज का दिन उनके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है और हो सकता है कि किसी को बहुत ही अच्छा शादी का प्रस्ताव आए, जिससे कि उनकी जो भी कुंडली मिलान करने के बाद अगर आप चाहें तो ज़रूर ये शादी उनकी करवा सकते हैं। और ऐसा भी दिखाई देता है कि अगर आपके दाम्पत्य जीवन में कोई भी तरह की मिसअंडरस्टैंडिंग रही हो तो वो भी लगता है कि आज एकदम आपकी खत्म हो जाएगी और पहले की तरह ही आप खुश रहना शुरू कर देंगे। आपका रंग भी बहुत ही अच्छा है, सफेद रंग है और आपका जो अंक है वो है नंबर दो। आज अगर आप दूध और चीनी का दान करेंगे इससे आपको बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा।
जी, तो मूलांक एक वालों के लिए खुशखबरी वाला ये दिन रह सकता है, आपके लिए अच्छे विवाह का प्रस्ताव भी आ सकता है और हमारी भी आप लोगों को शुभकामनाएँ, नंबर एक वालों का दिन शुभ हो। अब बढ़ते हैं मूलांक दो की ओर। मूलांक दो वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा मैम?
मूलांक दो वालों के लिए हम देखते हैं कि काफ़ी काफ़ी दिनों से काफ़ी कश्मकश में फंसे हुए हैं, काफ़ी प्रॉब्लम दिखाई दे रहा है और मगर हम ये देख रहे हैं कि इनका कहीं ना कहीं फाइनेंशियल सिचुएशन जो बहुत ज़्यादा ठीक नहीं है वो आज से धीरे धीरे ठीक होनी शुरू हो जाएगी और इससे इनको जो मन में इतनी टेंशन परेशानी बनी हुई थी वो इनकी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। और इनके साथ साथ इनके दाम्पत्य जीवन में भी हम देखते हैं बहुत ही ज़्यादा खुशियाँ आने वाली हैं, पूरा इनको फैमिली का सपोर्ट मिलने वाला है। आपका रंग बहुत पावरफुल है, वो है ऑरेंज कलर और आपका जो अंक है वो है नंबर एक। घर से निकलने से पहले सूर्य को जल देकर निकलिए, इससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा।
तो मूलांक जी, तो मूलांक दो वालों के लिए आज का दिन बहुत बेहतर रहने वाला है। इसी के साथ आप अगर सूर्य देवता को भी जल देंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा अच्छा होगा। तो इसी के साथ हम ये भी आपको बताना चाहेंगे कि हमारे इस खास कार्यक्रम में आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आपकी जो भी समस्याएं हैं वो हम तक पहुंचा सकते हैं। हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं मशहूर tarot card reader Ranjana Rana ji, जो कि आपको सभी समस्याओं से निजात पाने के उपाय भी बताएंगे। अब बढ़ते हैं हम मूलांक तीन की ओर। मैं मूलांक तीन वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है?
मूलांक तीन वालों के लिए हम देखते हैं कि एकदम इनको कहीं ना कहीं से बहुत ही अच्छा प्रपोजल मिलने वाला है और ये जो प्रपोजल है इसमें इनको बहुत ज़्यादा सक्सेस भी मिलने वाली है। इसको इन्हें पूरा समझना चाहिए, टर्म्स एंड कंडीशंस ध्यान करनी चाहिए, क्योंकि भगवान का भी इनके ऊपर पूरा पूरा आशीर्वाद है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इसको आज ये अपनाएं और इसके ऊपर ये आगे बढ़ें, चाहे वो बिजनेस हो, चाहे वो इमोशनल लाइफ की सिचुएशन हो, हर तरह से आज का दिन नंबर तीन वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतर साबित होता है। इसके साथ साथ दो रोटी और गुड़ आप गाय को दीजिए, इससे और भी ज़्यादा शुभ हो जाएगा आपके लिए। आपका रंग है लाल और आपका जो अंक है वो है नंबर नौ।
जी, तो बिल्कुल मूलांक तीन वालों के लिए आज का दिन बेहद खास रहने वाला है और बड़ा ही सौभाग्यशाली दिन जो है आप लोगों के लिए साबित होने वाला है। और हमारी भी आप लोगों के साथ शुभकामनाएं हैं, आपका दिन शुभ हो। बढ़ते हैं मूलांक चार की ओर। मैम, चार नंबर वालों के लिए आज का दिन जो है वो कैसा रहने वाला है?
चार नंबर वालों के लिए भी हम देखते हैं इनका दिन भी बहुत ही ज़्यादा बेहतर साबित होने वाला है, मगर थोड़ा कश्मकश ज़्यादा है, थोड़ा स्ट्रगल ज़्यादा है, थोड़ी मेहनत ज़्यादा है। उससे आप बिल्कुल भी मत घबराइए, क्योंकि इस मेहनत से आपको डबल फायदा होने वाला है। इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। कंफ्यूजन ज़रूर है आपके माइंड में, मगर थोड़ी सी एकाग्रता लाइए और मेहनत कीजिए, आपका दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। संघर्षपूर्ण ज़रूर है, मगर इसमें आपको बहुत ज़्यादा सक्सेस दोपहर के बाद मिलने लग जाएगी। <clears throat> आपका जो रंग है वो है ग्रे कलर और आपका जो अंक है वो है नंबर आठ। आज किसी को भी भर पेट आप खाना खिलाइए ज़रूरतमंद को, तो उससे बहुत ज़्यादा आपको लाभ मिलेगा।
तो मूलांक चार वालों के लिए भी आज का दिन बेहद खास रहने वाला है और जितने भी उपाय आपको बताए हैं वो अगर आप करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा और खास तौर पर दोपहर के बाद आपका जो दिन है वो बहुत ही अच्छा बीतने वाला है। आपके जो सितारे हैं वो आपको बहुत कुछ देने की इच्छा में यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। अब बढ़ते हैं मूलांक पांच की ओर। मैं मूलांक पांच के सितारे आज क्या कुछ बता रहे हैं?
मूलांक पांच वालों के लिए हम देखते हैं इनकी लाइफ में अगर कोई कोर्ट कचहरी का मामला है तो वो हमको दिखाई दे रहा है कि वो आज इनका ज़रूर सॉल्व होने वाला है।
अगर किसी का कोर्ट कचहरी का मामला लगा हुआ है और कुछ दिन बाद भी होने वाला है तो हम आप ज़रूर जाकर आज अपने जो लॉयर है उनसे आप बात कीजिए, ज़रूर आपको ऐसा कोई ना कोई पॉइंट मिलेगा जो कि आपके फेवर में होगा। इसलिए आज का दिन कोई भी कोर्ट कचहरी का मामला हो, कोई भी लिटिगेशन का मामला हो, उसमें आप ज़रूर जाकर आप डिस्कशन कीजिए, वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। घर से निकलने से पहले गणेश चालीसा का पाठ करके निकलिए, आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। आपका जो रंग है वो है गुलाबी रंग और आपका जो अंक है वो है नंबर छः।
तो मूलांक पांच वालों के लिए भी आज का दिन जो है बेहतर रहने वाला है। कहीं ना कहीं आपके जितने भी लीगली काम है, चाहे कोर्ट का हो या कचहरी का हो, उन कामों से भी आपको कहीं ना कहीं निजात मिलती हुई आज के दिन दिखाई दे रही है। इसी के साथ जैसा कि मैम ने आपको बताया कि आप गणपति भगवान की भी पूजा करें, जिससे आपको सुख समृद्धि और सौभाग्य की प्राप्ति होगी। तो फिलहाल हमारा जो खास कार्यक्रम वो जारी रहेगा, लौटेंगे छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे खास कार्यक्रम की ओर और जानेंगे कि आज क्या कुछ कह रहे हैं मूलांक के हिसाब से आपके सितारे। तो बढ़ते हैं हम मूलांक छह की ओर। जैसे कि पांच नंबरों के बारे में हम आपको बता चुके हैं और पांचों के पांचों नंबर जो हैं उनके लिए आज का जो दिन है काफी अच्छा रहने वाला है, काफी खास रहने वाला है। मूलांक छह की ओर बढ़ते हैं। मैं मूलांक छह के लोगों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है?
मूलांक छह वालों के लिए आज का दिन अच्छा है, मगर आज उनको बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट निर्णय लेने होंगे जिसके लिए थोड़ी सी परेशानी इनके मन में आ रही है। मगर हम आपको सजेशन यही देते हैं कि आप जो भी निर्णय लें सोच समझ के ज़रूर लें, मगर हम ये देख रहे हैं कि जो भी आप निर्णय लेंगे वो एकदम आपके लिए भी ठीक होगा और आपके जितने घर परिवार वाले लोग हैं उनके लिए भी ठीक होगा। इसलिए अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाइए, लॉन्ग टर्म जिसमें बेनिफिट हो वही निर्णय लेना आपके लिए बेहतर होगा। ये हम आपको थोड़ा सा टिप देना चाहते हैं। और इसके अलावा आपका दिन बहुत ही बेहतर जाने वाला है और जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको ज़रूर सफलता मिलेगी। आपका रंग बहुत ही पावरफुल है, वो है हरा रंग और आपका जो अंक है वो है नंबर पाँच।
जी, तो मूलांक छह के लोगों के लिए आज का जो दिन है वो बड़े फैसलों का दिन है और कहीं ना कहीं आप थोड़े से कंफ्यूज जरूर होंगे, लेकिन आप कहीं ना कहीं उस कंफ्यूजन को दूर करते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ, आपका दिन शुभ हो। बढ़ते हैं नंबर सात की ओर। मैम, नंबर सात वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है?
नंबर सात वाले हम देखते हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा समय अपने काम काज में लगाते हैं, बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रहे हैं जो कि बहुत बेहतर है इनके लिए, मगर कहीं ना कहीं इनकी फैमिली लाइफ थोड़ी सी डिस्टर्ब दिखाई दे रही है, थोड़ी सी प्रॉब्लम दिखाई दे रही है।
तो आपको यही सजेशन देते हैं, थोड़ा सा अपनी लाइफ में बैलेंस क्रिएट करने की ज़रूरत है आपके लिए। कुछ समय ज़रूर अपने घर परिवार, अपने बच्चों, अपनी धर्म पत्नी के साथ आप ज़रूर स्पेंड कीजिए, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा कहीं ना कहीं आपका बैलेंस खराब हो रहा है। ऑल इन ऑल आज का दिन आपका बहुत बेहतर है। जिस कार्य में भी आप जाएंगे आपको सफलता अवश्य मिलने वाली है। आपका रंग भी बहुत ही अच्छा है, वो है ब्राउन एंड मजेंटा, और आपका जो अंक है वो है नंबर सात।
जी तो बिल्कुल नंबर सात के लोगों के लिए आज का दिन जो है काफी अच्छा रहने वाला। कहीं ना कहीं पारिवारिक रूप से उलझने आपको देखने को मिल सकती हैं, लेकिन आप उन उलझनों को भी पार पाने में सक्षम यहाँ पर साबित होंगे। इसी के बीच हमारे साथ झज्जर से हमारी कॉलर सोनिया हमारे बीच जुड़ गई हैं। सोनिया, आप हमारे कार्यक्रम में जुड़ गई हैं, बताइए क्या समस्या है आपकी? सोनिया, क्या आप हमें सुन पा रही हैं?
हाँ।
तो सोनिया से हमारा
मेरी डेट ऑफ बर्थ इक्कीस आठ चौरानवे है और ये जानना चाहती हूँ कि सरकारी जॉब मिलेगी या नहीं।
जी तो सोनिया सरकारी नौकरी के लिए आपसे सवाल पूछ रही हूँ मैम।
सोनी जी, आपको जॉब तो मिल सकती है, मगर आपको मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी। उसके लिए हम आपको सजेशन यही देना चाहते हैं कि सूर्य को जल आप अवश्य देना शुरू कीजिए, और बहुत ज़रूरी है कि रोज़ आप बैठकर आदित्य हृदय स्त्रोतम का पाठ करें, और हर मंगलवार वाले दिन आप हनुमान जी के मंदिर जाएं और वहां बैठकर आप बजरंग बाण का पाठ करें। ऐसा आप करना शुरू कर दीजिए कल से ही, तो आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा आपके लिए सक्सेसफुल होगा। मेहनती बहुत हैं आप और आपकी मेहनत ज़रूर रंग लाएगी।
जी तो सोनिया, हमारी भी शुभकामनाएं आपके साथ है। ईश्वर आपको मन चाहिए नौकरी प्राप्त करने की तमाम शक्ति दे। तो बढ़ते हैं हम हमारे नंबर की ओर। फिलहाल नंबर है आठ मैम, तो कैसा रहने वाला है आठ नंबर वालों के लिए आज का दिन? क्या कह रहे हैं आठ नंबर के सितारे?
आठ नंबर का दिन हम देखते हैं बहुत ही अच्छा रहने वाला है। भगवान का इनके ऊपर पूरा पूरा आशीर्वाद है। मेहनत ये भी बहुत ज़्यादा करते हैं और हम ये देखते हैं कि जो इनके कार्य क्षेत्र में इनके जो बॉसेस हैं वो भी इनकी पूरी सराहना भी करेंगे और आज का दिन इनके लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल ही जाने वाला है। घर परिवार में भी इनको पूरा सपोर्ट मिलने वाला है। जैसा भी ये काम करना चाहें इनको आज भगवान का भी आशीर्वाद है, अपने बॉसेस का भी है और घर के क्षेत्र में भी इनके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी दिन है। आज के दिन का पूरा पूरा फायदा उठाइए और आज के दिन ज़रूर किसी को एक कंबल दान कीजिए, उससे बहुत ज़्यादा आपको लाभ मिलने वाला है। आपका रंग है फिरोजी और आपका जो अंक है वो है नंबर चार।
तो आठ नंबर वालों के लिए आज का दिन बेहद खास रहने वाला है और कहीं ना कहीं आठ नंबर वाले लोगों के लिए एक आज का जो दिन है बड़ा सौभाग्यशाली होने वाला है, क्योंकि उनको कार्य क्षेत्र में भी सम्मान मिलेगा। इसी के साथ उनके परिवार में भी उनको और ज्यादा सम्मान मिलेगा, परिवार की ओर से उनको सहयोग भी मिलेगा। नंबर नौ के लिए आज का दिन कैसे रहने वाला मैम?
नंबर नौ वालों के लिए हम देखते हैं काफी दिनों से किसी कार्य के लिए ये मेहनत बहुत ज्यादा कर रहे हैं और हम इनका भी देखते हैं कि इनका भी दिन बहुत बेहतर है, इनके ऊपर भी भगवान का पूरा आशीर्वाद दिखाई दे रहा है। और हम देखते हैं जरूर बहुत जल्द ये अपने जो भी कार्य करना चाह रहे थे बहुत दिनों से, उसमें ये आगे जरूर बढ़ेंगे और इसमें इनको बहुत ज्यादा सफलता भी मिलेगी। इसलिए कुछ जो विलंब आए हैं आपके या थोड़ी बहुत जो आपको प्रॉब्लम्स आई हैं वो आप छोड़ दीजिए, उनके बारे में सोचना और पूरे कॉन्फिडेंस और पॉजिटिविटी के साथ आप आगे बढ़ते जाइए। आपका रंग बहुत ही अच्छा है, वो है पीला रंग और आपका जो अंक है वो है नंबर तीन। आज का दिन एक सौ आठ बारी ओम ग्राम ग्रीम ग्राम सह गुरुवे नमः का आप पाठ कीजिए और फिर अपना कार्य शुरू कीजिए। देखिए आपके सारे काम बहुत ही अच्छे से हो जाएंगे।
जी, तो नंबर नौ वालों के लिए आज का दिन खास रहने वाला है। कहीं ना कहीं जिन फैसलों को लेते हुए वो अड़चन महसूस कर रहे हैं वो भी दूर होंगे। और इसी के साथ जैसे कि मैम ने आपको जिस मंत्र का उच्चारण करने के लिए बताया, तो उन देवी देवताओं की पूजा करें जिनसे आपके लिए और भी ज्यादा आसानी हो, आपका भविष्य और भी बेहतर बने। और नंबर नौ वालों के लिए हमारी ओर से भी शुभकामनाएं हैं। आप जितने भी मूलांक हैं उन सभी का दिन शुभ हो। इसी के साथ ये भी जानना चाहेंगे मैम कि जैसे कि सर्दी का मौसम है, तो सर्दी में जिस तरीके से हम पेड़ पौधे देखते हैं या फिर जिस तरीके से जानवर देखते हैं, तो उनके लिए क्या कुछ दान पुण्य करना सही रहेगा और जिनसे ग्रह भी प्रसन्न हो?
देखिए, बहुत छोटे छोटे दान पुण्य हैं जो आप कर सकते हैं, उससे बहुत ज्यादा आपको लाभ मिलेगा। एक तो रोज अगर आप चिड़ियों और चींटियों को बाजरा और चीनी का दान करेंगे, उससे बहुत ज्यादा आपको लाभ मिलेगा। अगर आपके कोई लोन्स हैं या आपके शत्रु पक्ष जो है वो काफी हद तक कमजोर हो जाएगा। इसके अलावा हम देखते हैं अगर आप दो रोटी और गुड़ जिसमें काला तिल लगा के अगर आप रोज गाय को देंगे, उससे भी हम देखते हैं अगर आपके जो बहन भाइयों के साथ रिश्ते वो ठीक होंगे। जिनका प्रॉपर्टी का काम है उनको भी बहुत ज्यादा इससे फायदा होगा। और इनके शरीर में जो ब्लड सर्कुलेशन की प्रॉब्लम है या जो भी ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम है वो भी काफी हद तक ठीक हो जाएगी। हरा चारा गाय को देने से बुध ग्रह बहुत ज्यादा ठीक हो जाएगा। तो इसलिए ये सब जो छोटे छोटे उपाय हैं इनको आप करेंगे तो बहुत ज्यादा आपको लाभ मिलेगा।
जी। जी बिल्कुल। तो इसी सर्दी के मौसम के साथ हम भी आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करेंगे कि जितना हो सके उतना ज्यादा दान दीजिए, गरीब व्यक्तियों को दान दीजिए और कहीं ना कहीं जो जानवर आपको असहाय अवस्था में पड़ा मिले उसको भी कहीं ना कहीं जितनी भी आप हेल्प कर सके वो जरूर कीजिए। मैं बहुत शुक्रिया हमारे स्टूडियो में आने के लिए और हमारे दर्शकों को बताने के लिए कि आज का दिन उनके लिए कैसा रहने वाला है। तो हमारे इस खास कार्यक्रम में इतना ही। देखते रहिए Haryana News. नमस्कार।